तो और वाई क्या हाल चले यार हूप आप से वह एक दम बढ़ी आ हूंगे वसक्लास हो गैसे आप में से बहुत सरे लोगों ने बोला कि कोई अच्छा ब्लोगिंग के लिए एक ट्यूटोरियल लेकर आँ इंट्रो ट्यूटोरियल कैसे यार ब्लोगर्स लोग क्रिएट कर से इंट्रो का आज इस वीडियो देखते रहों मैं आपको बताने वाला हूं का इसे ब्लोगर्स लोग टो आपकि पास पर इससे चलीब कर लो प्लेश्टोरे यह फीयाश्ट ब्ले चयों पर पाइड करसे कहते हुट उसकी यह जहा इसे जरूर आपको अपना चैनल का नाम लिख देना है यहाँ पर हमारा टेक्स्ट क्रियेट करेंगे तुम्हेरा अपना चैनल का नाम लिख दिया 90 क्रियेटर से उसके बाद क्या गिनना है इस तरह से आपको इसे अड़ेस्ट कर दिना है तो यह हो जाने के बाद उपर यहां पर ट्राइब को क्लिक करना है कलिक करने के बाद कुणध रिमेज साइस पर क्लिक करके YouTubeở चूज कर लोगे okay कर दोगे उसके बाद कि देखिए इस text को आपको एक font देना है font देने के लिए guys right पर जाओगे यहाँ पर आपको मिलेगा font का section इस पर click करोगे यहाँ पर आपको my font पर जाना है guys यहाँ पर देखो मैंने custom font बहुत एड़ किया है बहुत सारे मैंने custom font एड़ किया है आपको क्या करना है guys इदर i button पर मैं एक वीडियो का link देदूँगा अब मेरा वीडियो है बहुत पहले मैंने create किया था तो उस वीडियो पर मैंने दिखाए कैसे pixel लेप पर आमिन font डाउनलोड करके एड़ करते है अगर आप वो वीडियो देख लोगे यह वीडियो देखने के बाद तो बहुत इस तरह से एड़ कर सकते हो ठीग सो यहाँ पर देख सी तो मैंने एक font डाउनलोड कर लोगे इसका लिंक दे दूंगा description box पर सबसे पहला मिलेगा तो इससे डाउनलोड कर लेना यह font को उसके बाद आप जाके यह आई वटन वाला वीडियो देख लेना ठीक है आपको पता चल जाएगा कैसे font एड़ करते है यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद 2 या 3% तक आप स्पेस दोगे ज्यादा मत देना ज्यादा दोगे तो वह खराब हो जाएगा आपका टेक्स तो यहाँ पर मैंने 2% तक दे दिया ठीक है 3% दे देता हूं ओके यह हो गया उसके बाद आपको क्या करना है साइस तोड़ा चोटा कर देना है यहाँ पर मैं से सेप्ट कर देत अब यहाँ पर आपको एक application डाउनलोड करना होगा, इसका नाम है guys Filmora Go, इसका डाउनलोड लिंक आपको मिल जाएगा description box पर, इस पर ही हम intro create करेंगे, इसके अंदर काफी बढ़िया application है guys, editing करने के लिए intro वगेरा, क्योंकि इसके अंदर काफी बढ़िया तरीके transition effects वगेरा मिल जाते हैं, इसे सबसे पहले download कर लेना, ठीक है, उसके बाद guys, देखिए क्या करना है, इसके अंदर आपको बहुत सारे videos भी editing कर सेकते हो, पर मैं simply यहाँ पर intro create करना सिका रहा हूँ आपको, तो इंट्रो देखना कैसे create करते हैं, तो simply guys, new project पर click करोगे, click करने के बाद guys, यहाँ पर आप blogging का intro create कर रहे हो, तो आपको इस तरह की कुछ videos एड़ करना है, जिसमें आप कोई ऐसा camera से photography वगरा कर रहे हो, या फिर आप blog कर रहे हो, इस तरह की 3-4-2-3 वीडियो एड़ करना है, छोटे-छोटे पार्ट पार्ट सो मेरे पास देखो, sample के लिए मैं यहाँ से, so sample के लिए guys, मैं यहाँ से यह वाला वीडियो मेरा add करता हूँ, साथ ही साथ यह वाला वीडियो भी add करता हूँ, और यह वाला, यह तीन वीडियो में add करता हूँ, आप यहाँ पर import कर देता हूँ सो यहाँ पर इतीनो वीडियो इंपोर्ट हो जाने के बाद आपको इन वीडियो को चोटे चोटे पार्ट पर ट्रिम करना है क्योंकि यार इंट्रो बना रहे हूँ आप तो वीडियो नहीं बना रहे हूँ इतना लंबा मत करना इंट्रो का पार्ट आप पाच सेगेंड चार स इस तरह के छोटे पार्ट में इंट्रो क्रिएट करना ठीक है मैं इन्हें ट्रिम करूंगा देखना उसके बाद मैं कैसे टेक्स्ट को एडिट करूंगा कैसे इंट्रो बनाऊंगा आप स्टेप फॉलो करना तो यहां पर हमारा तीनो वीडियो एड हो चुका है आप इसे देखो मैंने इसापर सिर्फ तीन यी वीडियो एड किया है आप अगर चार-पाच यइड करोगों तो आप यह लगए ला ऑपर बीच लंगर लेट करोगों इस पार्ट का भी मैं यहाँ पर ट्रिम कर देता हूँ इस पार्ट पर और इसका राइट साड में डिलेट कर देता हूँ और इस वीडियो का भी मैं यहाँ पर ट्रिम कर देता हूँ और इसका राइट साड ट्रिम कर देता हूँ तो यहां पर देख सीकत हो guys चोटे पाट पर सिर्फ ओर सिर्फ चार्ट सेकंड का इंट्रो में ने बनाया है guys देख सीकत हो उसके बाद आपको क्या करना है इसके बीच में transition add करना है simply guys यहां पर click करोगे, click करने के बाद guys यहां पर आपको zoom पर जाना है यहां से zoom से यह वाला सबसे पहला आप add करोगे यह हो गया एक transition उसके बाद guys क्या करना है आपको इसमें जाना है इस वाले second वाले transition पर यहाँ पर दोबर आपको zoom पर जाना है और यहाँ पर आपको यह transition एड़ करना है तो आप हमारा बार ही है टियर्फcm तो एक्ष्याइड करने के लिए यहाँ पर आप effect वाले section पर जाओगे यहाँ वाले section पर is पर k王िक करने के बाद कुछ इस तरह से slide होगा आपका वीडियो एंगल इस तरह से rotate होता रहता है तो बाई काफी बढ़िया effect देता है उसके बाद गाई देखो यहाँ पर आपको क्या करना है यह जो PIP आपको क्लिक करना है ठीक है क्लिक करने के बाद आपको photos वाले section पर जाके एक shadow add करना है इस shadow का link मैं दे दूँगा description box पर इसे आप download कर लेना so यहाँ पर मैं इसे add कर दीता हूँ download section से so यहाँ पर देख सी तो मैंने shadow को add कर दिया guys shadow को add करने के बाद इससे आप full screen कर दोगे इस तरह से पूरा पूरा full screen कर दोगे ठीक है आपको इसे पूरा video पर दे दिया उसके बाद को क्या करने अपने clip को effect अगर देना चातो अपने जो clip है ऊसका अगर आप filter करना चाते हो तो filter करने के लिए guys यहाँ पर आपको मिलता है filter वाले section इस पर जाना है या आज से preset पर जाना है ऐसे कोई सब फिल्टर दे सकते हो यह वाला फिल्टर भी काफी बढ़ी है यह भी दे सकते हो अगर आप चाहू कि यहां से ब्राइटनेस वगरीड़ा भी ड्यक्तर कर सकते हो ठीकिए तो यह हो जाने के बाद गैशिद देखुए आपका क्या करना यहां पर और कुछ नहीं कर इंट्रो हम रेडी कर देंगे स्यापर हमारा वीडियो का काम हो चुका है आपको टेक्स एडिट करने यहां पर आपको एफेक्ट पर जाना है। जो साइड़ गर्डिक करने के पाद पूरा विडियो पर दे देना है। इसके बदें आपको साइड़ आ जाना है। पर आने के البद दुबार χ baru पर खुर्लिक करना है और यहां यहां पर आपका टेक्स्ट भी रेडी हो चुका है, उपर आप क्लिक करोगे फिट से, और 1080p और 60fps पर इसे भी एक्सपोर्ट कर दोगे, अब यहां पर हमारा फाइनल एडिटिंग है, इंट्रो क्रेइट करने का आप स्टेप्स देखना कैसे करते हैं, यहां पर हमारा टेक्स्ट का काम खातम हो गया है, उसके बाद आपको दोबारा न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है, सबसे पहला जो वीडियो अपने एक्सपोर्ट किया था, उससे आपको यहां पर इंपूर्ट करना है, आइज आण سब्देख सों हमने इसे एक्सपूरण किया था अब यहाँ पर बार है हमारा टेक्स्ट को एड़ करना तो दुबारा आपको जाना पिपी मूड पर यह जो पिए इस पर आपको क्लिक करना है यहां से अपना टेक्स्ट एड़ करना है कुछ इस तरह से अगर पर आपको जाना है यहां ब्लेंडिंग वाले औप्षन पर और यहां से ब्लेंडिंग से आप कर दोगे इससे स्क्रीन कर दोगे या फिर अगर आप चाहो तो भाई multiply जो भी आपका I mean black color shadow हटाता है उससे आप simply add कर दोगे ये उसके बद्गेस देंगे डिह पर हमने कर दिया उसके बद्गेस यहांपर आपको मोशन पर जाने के बाद कर दोगे इसको कछ इस तरह से अप इसे बडाyorsun कर दोगे कुछ इस तरह से ठीगे तो गएज यहां पर अगर मैं प्लेए करूँगा तो गज़ देख सकते हुए तो कुछ इस तरह से हमारा इंट्रो create हो चुका है गैस काफी बढ़ी एंट्रो हो चुका है यहां पर हमना इंट्रो छो है यह बहुत ही चोटा कर दिया चार सेकंड का अगर आप 6 सेकंड का करोगे तो भाई बहुत ही गजब का लगेगा उसके बाद आपको क्या करना है गज़ देखिए अगर आप चाहते हो कि इस क्लिप को स्लो मुशन देना तो यहाँ पर आपको स्लो मुशन भी डिरेक्ली दे सकते हो कुछ इस तरह से आठ सेकंड या नौट सेकंड तक slow motion देने के बाद guys उपर वाला आपका जो अपने clip एड़ किया है इसे भी आप slow motion देना चाहते हो तो 8 सेगन तक दे सकते है कुछ इस तरह से तो दोनों clip एकदम same हो जाएगा आपका काम खतम हो जाने के बाद इंट्रो आपका पूरा ready है आप देख सकते हो यहाँ पर अगर आप चाहो तो directly music भी एड़ कर सकते हो यहाँ से उनका royalty free music है या फिर अगर आप अपना music एड़ करना चाहते हो तो वह भी कर सकते हो यह सब हो जाने के बाद इधर उपर आप click करोगे और यहाँ से export कर दोगे इससे 1080p and 60fps पर आपको पसंद आया होगा और यह एप का link मैं देदूंगा description box पर film और अगो का अगर आप इसे download नहीं करोगे तो create नहीं कर पाऊगे क्योंकि इसके अंदर जो effects है इसी से ही आपको यह intro बनाना पड़ेगा वरना आप नहीं कर पाऊगे तो इससे download कर लेना गाइस इसका link देदूंगा description box पर I hope आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए ठीक क्या झालो कर से 2डियो में वीडियो में अगर वीडियोは 22 द्क्षा इससाली में एक लाइसली में छिह एक लिए भाइसली में आपको एक लेगुड़ेगा आपको आपको के मिलते हैं जरूर किया ये खित्वार, पाम